नमस्कार, मैं सरिता राव, आप सभी का स्वागत है SPN9news के खास प्रोग्राम सकारात्मक खबर में। आज सकारात्मक खबर में हम उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जो एनकाउंटर हुआ उसकी चर्चा करेंगे कि किस तरीके से एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाले विवेक तिवारी को महज इसलिए गोली मार दी गई कि उसने आधी रात को गाड़ी नहीं रोकी। ये पूरा ही मामला बड़ा ही पेचीदा होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जिस पुलिस वाले यानी कि प्रशांत चौधरी का कहना यह है कि जिसने गोली मारी है वो साफ कह रहा है कि विवेक तिवारी उसके ऊपर गाड़ी चढ़ाना चाहते थे, तो वहीं जो सना यानी कि जो विवेक तिवारी के साथ बैठी हुई थी, उनकी जो सहयोगी थी, साथी थी, उनका कहना यह है कि विवेक तिवारी ने इसलिए गाड़ी नहीं रोकी क्योंकि उनको ये डर था कि अकेली महिला वो हैं और सड़क पर इस तरीके से दो पुलिस वाले गाड़ी को रोक रहे हैं, जिसके चलते वो अपनी गाड़ी को धीरे-धीरे आगे बढ़ा रहे थे। लेकिन जो गाड़ी धीरे-धीरे बढ़ा रहे थे, इसके चलते प्रशांत चौधरी को ये लगा कि गाड़ी मेरे पे चढ़ा, जिसके चलते उसने तबाक से गोली मार दी, जो कि उनके ठुड्डी में जा करके सीधे गर्दन में फंसी और उन्होंने एक पल में अपनी जान को गंवा दिया। लेकिन इन सबके बीच में जहां उत्तर प्रदेश की सरकार बैकफुट पर आई है, योगी सरकार का जो कानून है वो बैकफुट पर आया, तो वहीं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री यानी कि Akhilesh Yadav ने बड़ा बयान दिया है। वो बड़ा बयान भी है और एक भावनात्मक ट्वीट किया है जो वाकई भावुकता है, जो वाकई एक सकारात्मक चीज दिखाता है किस तरीके से जो दरिंदगी है, जो दरिंदगी हुई है, जहां पे खाकी का खौफनाक रूप देखने को मिला है, इन सब के बीच में जिस तरीके से Akhilesh Yadav ने एक ट्वीट किया वो वाकई बहुत अहमदायक है। Akhilesh Yadav ने पूरे मामले की जांच को देखते हुए, पूरे मामले को पढ़ते हुए, पूरे मामले को परखते हुए साफ कह दिया है कि एक परिवार का होना कितना ही अलग बात होती है, क्योंकि जब इंसान के पास परिवार होता है तो उसके पास पावर होती है, उसके पास एनर्जी होती है जिससे वो आगे बढ़ता है, क्योंकि बिना परिवार के कोई अस्तित्व ही नहीं है। जिस तरीके से कल्पना तिवारी का जो पूरा परिवार एक पल में बिखर गया है, इससे साफ दिखता है कि कहीं ना कहीं Akhilesh Yadav को अपने बिखरते और टूटते परिवार का झटका लगा हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से सना विवेक तिवारी के साथ थी, आधी रात तक उनकी पत्नी से उनकी बात भी हुई है, विवेक तिवारी की कल्पना तिवारी से लगातार दोनों कांटेक्ट में बने हुए थे, लेकिन जिस तरीके से रात के एक डेढ़ बजे उनके पास फोन आया कि आपके पति का एक्सीडेंट हो गया है और वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, उसके बाद उनकी पूरी दुनिया ही उजड़ गई। महज दो बेटियां उनके पास, दोनों की उम्र बहुत कम है, अभी कल्पना की पूरी उम्र उनके सामने है और वो चीख चीख के न्याय मांग रही हैं और अपनी बच्चियों का गुजारा भत्ता मांग रही हैं, क्योंकि उनके पास फिलहाल कोई नौकरी नहीं है। पूरा जो परिवार था वो सिर्फ और सिर्फ विवेक तिवारी पर ही चलता था, विवेक तिवारी की इनकम पे चलता था।
और इन्हीं सब के बीच में Akhilesh Yadav ने जो भावनात्मक ट्वीट किया वाकई देखने लायक है, समझने लायक है कि जब एक परिवार टूटता है, वो भी हंसता खेलता बेवजह जब टूटता है तो उसका जो दर्द है, उसकी जो तकलीफ है कितनी बुरी होती है। अगर हम Akhilesh Yadav की बात करें तो Akhilesh Yadav जरूर इस ट्वीट में कहीं ना कहीं उनके परिवार का भी दर्द छलक रहा है, क्योंकि जिस तरीके से एक पार्टी जो पूरे कुनबे को चलाती थी, जो पूरे प्रदेश को चलाती थी, पूरे परिवार को चलाती थी, जिस तरीके से एकजुटता, एकता इनके परिवार में दिखती थी, जिस तरीके से पार्टी अब टूट गई है, यानी samajwadi party में से दूसरी पार्टी समाजवादी सेक्युलर पार्टी निकल चुकी है। जिस तरीके से इन दोनों पार्टियों में दो पार्ट बन चुके हैं, इससे साफ हो गया है कि कहीं ना कहीं ये चीज़ Akhilesh को झटकादायक है। Akhilesh को इस चीज़ का झटका लगा है, जिसके तरीके से इन्होंने ट्वीट किया उससे साफ हो रहा है कि चाचा शिवपाल का साथ छूटने से सिर्फ दिखाने के लिए सपा और जो samajwadi party है, यादव परिवार है, वो खुश है, लेकिन जो अंदरूनी चीज़ है वो दोनों का दिल दुख रहा है, चाहे Akhilesh Yadav हो या फिर shivpal yadav हो, क्योंकि जो परिवार एकजुट होता है तो दुनिया में ऐसी कोई भी शक्ति नहीं होती जो उसको हरा दे। हर एक शक्ति एक पूरे परिवार के सामने हार जाती है और वही हुआ है। जिस तरीके से Akhilesh Yadav की परिवार टूटा है, पार्टी टूटी है, इससे दोनों पार्टी, पूरा परिवार दो टूक हो चुका है। उसी तरीके से अगर तिवारी के परिवार को देखें तो तिवारी का परिवार ही पूरा बिखर चुका है। उनके परिवार में सिर्फ वही थे जो पूरे परिवार को चलाते थे। उनको काफ़ी बहुत अच्छे शौक थे, उनको घूमना फिरना बहुत पसंद था, उनको कारों का बहुत शौक था। लेकिन कहते हैं ना कि जो चीज़ हमें बहुत शौकीन लगती है, जिस चीज़ के हम बहुत शौकीन होते हैं, कभी-कभी वही खतरनाक हो जाती है। अभी हाल ही में उन्होंने एक्स you we five hundred ली थी महिंद्रा की, जिसके बाद वो अपने परिवार में काफ़ी खुश रहने लगे थे और उस गाड़ी से वो खुद तो घूमते थे, परिवार वालों को भी घुमाते थे, लेकिन किसे पता था कि यही गाड़ी उनकी कब्र बन जाएगी, यही गाड़ी उनकी मौत का कारण बन जाएगी और इसी गाड़ी की वजह से वो अपनी इस पूरी दुनिया में आधी उम्र को जी करके हमेशा के लिए इस पूरी दुनिया को अलविदा कह देंगे। विवेक तिवारी का जो मामला है ये बहुत ही भयानक मामला है। जिस तरीके से प्रशांत चौधरी ने उनके ऊपर गोली चलाई है, ये बहुत ही दर्दनाक है, क्योंकि एक जो पूरा परिवार था उनका पूरा टूट चुका है। घर में दो बच्चियां हैं, कल्पना तिवारी अब विधवा हो चुकी हैं, उनके पास नौकरी नहीं है, वो सरकार से बार-बार अपने पति के न्याय के लिए और अपने गुजारे भत्ते के लिए गुहार लगा रही हैं। अब देखना ये हुआ कि आखिर योगी सरकार इस मामले पर एसआईटी जांच के लिए तो आदेश दे दे, लेकिन इसके बाद कल्पना तिवारी और उनके बच्चों के लिए क्या फैसला लेती हैं। वहीं Akhilesh Yadav के इस ट्वीट से साफ हो रहा है कि क्योंकि परिवार का होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए अपने परिवार को हमेशा बनाए रखें, क्योंकि एक परिवार ही है जो आपको ऊर्जा और शक्ति देता आगे बढ़ने के लिए। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए SPN9news।